Has no patience, look at his face and in his eyes. He's been waiting, he's been way bound to the die. Always taking chances, all those conversations. Don't know if I make it, don't know why he even try.
Hi amazing people, I wish कि आप सब बहुत खुश हैं, बहुत अच्छे हैं, आपकी लाइफ बहुत अच्छी चल रही है एंड हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप फ्रेंच लैंग्वेज France में सीख सकते हैं एंड स्पेशली कैसे आपको फ्रेंच लैंग्वेज वीज़ा इंडिया में मिल सकता है ताकि आप France में जाकर फ्रेंच लैंग्वेज ईजीली सीख सकें। आज के टाइम में फ्रेंच लैंग्वेज दुनिया में बहुत ज़्यादा फेमस लैंग्वेज है एंड हर एज ग्रुप का इंसान फ्रेंच लैंग्वेज को सीखना चाहता है। सबके अपने अपने अलग अलग गोल्स होते हैं। कोई स्टडी पर्पज़ से सीखना चाहता है बिकॉज फॉरेन कंट्री में अगर आप फ्रेंच सीखते हो तो फ्री एजुकेशन आपको मिलती है। किसी को टॉप जॉब पोजीशन चाहिए होती है बिकॉज फ्रेंच लैंग्वेज सीखने से आपको बहुत ज़्यादा कह सकते हो कि टॉप रैंकिंग की जॉब मिल सकती है। एंड साथ में बहुत सारे लोगों को फैमिली वीज़ा भी चाहिए होता है, स्पाउस वीज़ा भी चाहिए होता है, बहुत सारे लोगों को पीआर के लिए अप्लाई करना होता है। एंड बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जो अपनी नागरिकता देती है, फॉर एग्जांपल France हो गया, canada हो गया एंड मोनाको हो गया एंड साथ में बेल्जियम, स्विट्ज़रलैंड। तो एंड बहुत सारे लोगों को ट्रैवल पर्पज़ से भी सीखना होता है। तो कहने का मतलब यह है कि फ्रेंच लैंग्वेज बहुत ज़्यादा फेमस है एंड बहुत ज़्यादा लोग इसको सीखना चाहते हैं अलग अलग पर्पज़ से। बट सब चाहते हैं कि क्यों ना अगर हम फ्रेंच लैंग्वेज सीखें तो हम France से सीखें ताकि हमें France जाने का मौका भी मिले, लैंग्वेज भी सीखें एंड लाइफ को एक्सपीरियंस भी गेन कर सकें। बट होता क्या है कि बहुत सारे लोग जाना तो चाहते हैं बट उनको प्रोसेस के बारे में नहीं पता होता कि कौन सा वीज़ा अप्लाई करना है, कौन सा कोर्स ज्वाइन करना है ताकि France जाने में आसानी रहे। तो बहुत सारे लोग हमें भी कॉल करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं बिकॉज हम फ्रेंच लैंग्वेज सिखाते हैं। हमारी वीडियोस देखने के बाद लोग हमें कॉन्टैक्ट करते हैं तो हम उनको गाइड करते हैं। तो आज मैं चाहता हूँ कि मैं जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं जिनको भी France जाना है लैंग्वेज सीखने के लिए फ्रेंच लैंग्वेज, तो आपको मैं आज पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि कौन सा कोर्स आपको ज्वाइन करना है एंड कौन सा वीज़ा आपको अप्लाई करना है, कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा ताकि उससे आपको आज पूरी नॉलेज मिल जाएगी एंड देन उसके बाद ईजी होगा आपके लिए वीज़ा अप्लाई करना। एंड हम भी France को लेके बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हैं, हम भी France में रह चुके हैं, हमें पता होता है कि कौन सा आ, कैसे आपको वीज़ा मिल सकता है। तो अगर आपको 100% वीज़ा चाहिए फ्रेंच लैंग्वेज का तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम आपको इंडिया से वीज़ा दिलाएंगे ताकि आप France में जाकर अपनी फ्रेंच लैंग्वेज का कोर्स कर सकें। इसके अलावा हम और भी ज़्यादा और चीज़ों में हेल्प करते हैं। अगर आपको एडमिशन लेना बैचलर डिग्री में, मास्टर डिग्री में, तो उसमें भी आपकी हेल्प कर सकते हैं। आपको स्पाउस वीज़ा भी दिला सकते हैं, आपको Schengen visa भी दिला सकते हैं, आपको जॉब दिलाने में मदद कर सकते हैं France के अंदर। सो हम बहुत सारी चीज़ों में हेल्प करते हैं। आपको इंडिया के अंदर online and offline French language भी सिखाते हैं। सो हम आपकी हर चीज़ में आपकी मदद कर सकते हैं। सो आप हमारी टीम को कॉन्टैक्ट कीजिए एंड साथ में आप हमारा Instagram का अकाउंट ऑनलाइन देख सकते हैं। जस्ट आप हमें फॉलो कीजिए, हमसे सवाल पूछिए, हम आपको रिप्लाई करेंगे ताकि टाइम पर आपके आपकी हेल्प की जा सके। एंड अगर आप पहली बार हमारा चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लेना बिकॉज हम ऐसी डेली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाते रहते हैं, उससे आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगी।
So now without much ado let's get started. So now video के स्टार्टिंग में मैं सभी इंडियन स्टूडेंट्स को एंड डिफरेंट एज ग्रुप के लोगों को एनकरेज करना चाहता हूं कि आप सभी को फ्रेंच सीखनी चाहिए, बिकॉज फ्रेंच लैंग्वेज के बहुत ज़्यादा अनलिमिटेड बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। आप दूसरी कंट्रीज़ में, जो भी बड़ी बड़ी कंट्रीज़ है दुनिया की, France हो गया एंड आपको canada हो गया, बेल्जियम हो गया, स्विट्ज़रलैंड हो गया, लग्जमबर्ग हो गया, मोनाको हो गया, ये सारी बड़ी बड़ी कंट्रीज़ हैं। अगर इन कंट्रीज़ में आपको फ्यूचर में बसना है, इनकी नागरिक नागरिकता चाहिए तो आप फ्रेंच लैंग्वेज सीख सकते हैं। बहुत ज़्यादा उसका नागरिकता पाने में आपको बहुत ज़्यादा आसानी होती है एंड साथ में बहुत ज़्यादा जॉब्स भी आपको मिल सकती हैं, बहुत ज़्यादा उसके बेनिफिट्स होते हैं। So it's always advisable to learn this language to make sure you can have a good life, you know. And इसके साथ साथ अब हम बात करते हैं कि अगर आपको France में फ्रेंच लैंग्वेज सीखनी है तो आपको कौन सा कोर्स ज्वाइन करना करना पड़ेगा जिसके बेसिस पर आपको वीज़ा मिलने में आसानी होगी। तो इसको ध्यान से समझना। France के अंदर अगर आपको फ्रेंच लैंग्वेज सीखनी है तो वहाँ पर बहुत सारे लेवल्स होते हैं। ए वन लेवल भी होता है, A two, B one, B two, C one, C two. तो ये छः लेवल्स होते हैं फ्रेंच लैंग्वेज के। तो आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको जो भी कोर्स चूज़ करना है वहाँ पर, वो आपका कोर्स होना चाहिए इंटेंसिव कोर्स। इंटेंसिव कोर्स आपको चूज़ करना है एंड साथ में ये देखना है कि आपकी क्लासेस डेली होनी चाहिए जो भी प्रोग्राम आप चूज़ करोगे, क्योंकि डेली क्लासेस होना बहुत ज़रूरी है। तभी France एम्बेसी को यकीन होता है कि आपका जो कोर्स है आप सीरियस हो फ्रेंच लैंग्वेज सीखने के लिए। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। एंड जो भी कोर्स आप चूज़ करने वाले हो इंटेंसिव कोर्स, उसका ध्यान रखना है कि उसकी ड्यूरेशन करीब करीब मिनिमम फोर मंथ्स की होनी चाहिए एंड मैक्सिमम बारह महीने की होनी चाहिए। तो अगर आप इस तरीके से अपना कोर्स चूज़ करोगे तो आपको वीज़ा मिलने में फ्रेंच France एम्बेसी से बहुत आसानी होगी। तो ये जो मैंने आपको एडवाइस दी है इसका आपको ध्यान रखना है। एंड नाउ अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको किस टाइप का, किस कैटेगरी का वीज़ा अप्लाई करना होगा ताकि आपको आसानी से वीज़ा मिल जाए। तो आपको ध्यान रखना होगा कि France बहुत बड़ी कंट्री है एंड France के बहुत ज़्यादा डिफरेंट टाइप्स के वीज़ा होते हैं, क्योंकि अगर जब भी आप वी एफ एस की वेबसाइट पर जाओगे तब आपको पता चलता है कि अरे बहुत सारी वीज़ा की कैटेगरीज हैं। तो बहुत बार आप कंफ्यूज भी होते हैं कि हमारे लिए कौन सी कैटेगरी होगी। तो अगर आपको France में फ्रेंच लैंग्वेज सीखनी है और आपको फ्रेंच लैंग्वेज का वीज़ा चाहिए तो एक वीज़ा की कैटेगरी होती है, आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हो, इसको बोलते हैं long stay student visa and इसको फ्रेंच लैंग्वेज में बोलते हैं वी एल एस टी एतुदियो। ये इसका फ्रेंच का वर्ड है। अगर इसको फ्रेंच में बोलेंगे तो बोलेंगे वीज़ा लॉन्ग सेजू टेम्पोरेयर एतुदियो। ये एक वीज़ा का नाम है, कैटेगरी है। तो आपको ये वीज़ा अप्लाई करना पड़ेगा। इस वीज़ा की जो ड्यूरेशन होती है वो होती है करीब करीब मिनिमम चार महीने से लेके एक साल के बीच में। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आप कोर्स चूज़ करो तो इस तरीके से करो कि चार महीने का मिनिमम ड्यूरेशन हो, उससे ज़्यादा एक साल के बीच में हो, चार महीने, पाँच महीने, छः महीने, आठ महीने, दस महीने। तो इस तरीके से ये जो वीज़ा की कैटेगरी मैं आपको बता रहा हूँ इसको आपको अप्लाई करना ताकि आपको जो ये वीज़ा है वो चार महीने से लेके एक साल के बीच में आपको मिल सके।
एंड इस वीज़ा को अप्लाई करने का एक फ़ायदा ये भी होता है कि इस वीज़ा के थ्रू अगर आपको और भी शेंगन कंट्रीज़ में विजिट करना है, घूमना है, बिकॉज ऑब्वियसली जब भी आप France जाओगे तो आपके मन में एक सवाल उठेगा क्यों ना क्यों ना मैं और भी कंट्रीज़ ट्रैवल की जाए, तो ये आपको एक तरीके से Schengen visa दिया जाएगा ताकि आप और भी कंट्रीज़ में ट्रैवल कर सकते हो जब भी आपके पास फ्री टाइम हो, जब भी आपका मन करे। तो इस वीज़ा की कैटेगरी का आपको वी एल एस टी एटूडियो इस कैटेगरी का आपको ध्यान रखना है, तो कीप इन माइंड। सो नाउ अब मैं आपको बताता हूँ कि जब भी आपको अपनी वीज़ा की फ़ाइल लगानी है एम्बेसी में तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होते हैं जिसका आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहली चीज़ तो आपका पासपोर्ट होता है। दूसरा, अगर आपने एडमिशन लिया है किसी भी लैंग्वेज स्कूल में तो उसका जो एडमिशन लेटर है यानी कि आपने पेमेंट प्रूफ है वो भी आपको करना पड़ेगा। एंड आपको अपना कवरिंग लेटर बनाना पड़ेगा। एंड आपको अपना बैंक स्टेटमेंट आपको दिखानी होगी। एंड साथ में आपको फ़्लाइट टिकट भी बुक करनी होगी, बिकॉज उससे पता चलेगा कि आप जा रहे हो एंड वापस भी आओगे। एंड इसके साथ साथ आपको हेल्थ इंश्योरेंस भी लेना पड़ता है, वो भी बहुत कंपलसरी होता है। तो मोर और लेस ये सारी रिक्वायरमेंट्स होती है। अगर आप इसको ये सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करते हो तो उससे आपको वीज़ा मिलने में आसानी होती है, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। सो नाउ आई होप कि मैंने आपको अच्छे से पूरा प्रोसेस एक्सप्लेन कर दिया है। तो बस अब आपके लिए बहुत आसान है, आप खुद से अप्लाई कर सकते हैं एंड ईजिली France में भी जा सकते हैं फ्रेंच लैंग्वेज सीखने के लिए। एंड अगर आपको हमारी हेल्प की ज़रूरत है तो आप हमें भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, बिकॉज हम भी आपको फ्रेंच लैंग्वेज में आपका एडमिशन करा सकते हैं France के बेस्ट लैंग्वेज स्कूल में, एंड आपको स्टूडेंट वीज़ा भी दिला सकते हैं, French Language Visa, एंड आपको बहुत सारी चीज़ों में आपकी हेल्प कर सकते हैं। तो आप हमारी टीम को भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एंड अगर आपको इंडिया में फ्रेंच सीखनी है तो हम भी आपको ऑनलाइन एंड ऑफलाइन सिखा सकते हैं एंड उससे आपको बहुत ज़्यादा आसानी होगी। एंड अगर आपको कोई सवाल पूछना है तो आप हमारा Instagram का अकाउंट ऑनलाइन देख सकते हैं। जस्ट आप हमें फॉलो कीजिए, हमसे सवाल पूछिए, हम आपको रिप्लाई करेंगे ताकि टाइम पर आपकी हेल्प की जा सके। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करना, शेयर करना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको डेली ऐसी यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने को मिलती रहे। So thank you so much, आपके कीमती टाइम का best of luck and please हमेशा अपना ध्यान रखिए।